असलाम लेकुम एब्रीवन, वेलकम बैक टू माई चैनल, कैसे हैं आप लोग सब, मैं बिलकुल छीक हूँ, अच्छे जी, आज की वीडियो में जो है, मैं अपना वीकेंड का रूटिंग शेयर करी हूँ, तो बचों को मैंने भी नाश्ता वगरा करा दिया था, और अभी मैं जो हूँ, वो सफाई करने लगी थी, तो सबसे पहले जो है, वो मैं लॉंडरी स्टार्ट करी थी, इस दवा का वीकेंड मेरा जो है, काफी जादा विजी था, सैटरेडे को जो है, ग्रॉसरी वगरा करने गये थे हम लोग, और सारी चीजें लेके मैं आई थी, और संडे को जो है, वो सारी प्रपेशन वगरा करके रखी थी, अच्छा, सबसे पहले जो है, मैं लॉंडरी से स्टार्ट करती हूं मेशा, ताकि बाकी काम जब तक करूंगी तो कपड़े वगरा धूल जाएंगे, अच्छा, मैं नहीं करती हूं कि जो रेगुलर डिटरजेंट होता है वो तो डालती हूं, लेकिन साथ में जो है, मैंने एक लॉंडरी बूस्टर बनाए वाए, उससे जो है, वो स्टेन भी सारे निकल जाते हैं, और थोड़ी सी जो है, वो स्मेल जो आती ने कपड़ों में वो भी नहीं आती, तो ये इसकी रेसिपी जो है, वो मैं नेक्स स्टार्ट करते हूं, अच्छा मैं ये करते हूं कि जिस दर मुझे मील प्रेप करनी होती है, एक साथ सारे खाने बनाने होते हैं, तो एक दिन पहले जो है, मैं सारी चीज़ें साफ करकी रख लेती हूं, जैसे किचिन वगएरा, और सब कुछ रेडी कर लेते हूं, तो आज मैं अपना थोड़ा सा किचिन डीप लीन भी करी हूं, आपके साथ शेयर करती हूं, तो इसे आपको ट्रिक्स भी मिल जाएंगी, तो अब भी सबसे पहले मैंने अपना डिश्वाशर खाली किया है, ताकि एक काउंटर जो है, वो सारे क्लियर हो जाएं, क्योंकि अगर काउ बरतन जैसे होते हैं, वो डिश्वाशर में डाल सकते हैं, वो सेफ नहीं होते हैं, तो फिर वो हाथ से धूलेती हूं, लेकिन यह काफी जादा बरतन इसके अंदर आ जाते हैं, और एक से दो दफार दिन में लगा लेती हूं, तो पर यह कि बच्चों की वज़ा से जो भी देर से बरतन करती हूं, तो आज है, वो बस थोड़े से बरतन थे, बच्चों को जल्ली से मैंने नाश्टा वगएरा करा दिया था, तो बस जो थोड़े से बरतन थे, मैंने का वो भी डिश्वाशर में लगा लेती हूं, उसके बाद जह मैं अपना सिंक जह है, वो अच्छ तो के जो बरतन होते हैं, वो मैं इस रख के ओपर ड्राय करती हूं, यह इतना अच्छा सा रख है, इसके अंदर दो लेयर लगी मी, नीचे एक ट्रेस ही है, और उपर ग्रास रख कर बनाया है, तो उसके अंदर ही होते हैं, होल्स होएं में चोटए-चोटे, अब अब इसक तो पानी नीचे तक चला जाता और अच्छे से ड्राय हो जाता है जब नुवा हुआ था उस वक्त मैंने खरीदा था जब बिल्कुल न्यूबॉर्ण सा था तो उसकी बोतले वगारा धोने के लिए यह मैंने लिया था तो उस पर यही सुकाती थी तो अब तक जहें वो सही है यह और उसको मैं यूज़ करती हूँ तो अगर आप जहें वो न्यू मॉम्स आइं तो यह मैंने टार्गिट सबाय किया था तो आप ज़रूर उसको चेक कर लें मैं लिंक एट कर दूँगी जहें वो सारे डिश वाशर के अंदर चले गए हैं और थोए दे में मैं इसको स्टार्ट कर दूँगी तब तक जहें वो सिंक जहें मैं अच्छे से साफ करी हैं उसके बाद इसके अंदर साई सबजियां फूरूट्स वगरा दूँगी तो यह मैं बस चिगे करती हूँ कि बेकिंग सोडा लेती हूँ उसको सोप के साथ अच्छी तरीके से उसका पेस्ट बनाके और पूरू सिंक पर लगा देती हूँ तो एवरी नाइट या एवरी अदर डे जो है वह मैं यह करती हूँ किस तरह से सिंक को साफ कर लेती हूँ उससे काफी जरत साफ हो जाता है उसके बाद कोई भी विनिगर या वाटर से अच्छी तरीके साफ कर लेती हूँ अच्छा इसके इलावा जो है आज मुझे अपना माइक्रोवेफ भी अच्छी से डीप क्लीन करना था तो उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ अगर जैसे अंदर से काफी गंदा हो जाता है तो आपने यह करना है कि पानी लेना है बाल में और उसमें लेमन जो ह जो है इसको छला रहे हूंौ किसी चीज की भी जरुवत नहीं होगी ऐसी ही पानी के साथ साफ हो जाएगा क्योंकि वह लेमन की वज़े से सारा जो ग्रीस और ओल लगा वहता है वो सब रिमूव जाएगा फोड़ा सा मैं आपको करीब से दिखा देती हूँ इसके अंदर मैंने कुछ भी नहीं लगाया सिर्फ मैंने टॉवल से साफ किया और पूरा जो है वह चमक गया तो मैं यह करते हूँ के एवरी वीक इस तरह साफ कर लेती हूँ और बाहर से भूपे मैं यह करती हूँ कोई से परपस क्लीनर से या विनिगर से स्प्रे करके साफ कर लेती हूँ अच्छा मील प्रेप करने से पहले न मैं यह भी करती हूँ कि इस तरह चूलें पे फॉइल लगा देती हूँ इस तरह असानी होती है चूले अगर जैसे गंदे नहीं होते और नीचे जो भी खाना मगरा ग और उसके ओपर जो भी खाना गरता है तो इसको थोड़ा बहुत साफ कर लेती हूँ और वीकली जहां इसको चेंज कर लेती हूँ वीडियो भी तक देख रहे हैं तो प्लीज मुझे कॉमें ज़रू बताइएगा क्या आपको मेरा कॉंटेंट कैसा लग रहा है और अगर वीडियो पर अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीज़ेगा और आप नेक्स वीडियो में क्या देखना चाते हैं आपकी क्या क्या रिक्वेस्ट हैं वो भी मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बता दीज़ेगा और मुझे इंस्ट्रगैम पर ज़रूर फॉलो कर लीज़ेगा वहाँ पर मैं काफी ज़ादा एक्टिव रहती हूँ वहाँ पर काफी चीज़े शेयर करती हूँ अपना रूटीन्स वगएरा अच्छा जादा तर जो हैं हम वीकेंड्स पे ग्रॉसरी शॉपिंग करते हैं तो मैं एक दिन पहले ही सारी ग्रॉसरी लेकर आ गए थी अच्छा कुछ चीज़ें हम लोग कॉसको सबाय करते हैं जो हमें बल्क में चाहिए होती हैं या फ्रूट्स और वेजीज वगएरा औ लिए हैं जाकर किसी देसी स्टोर सर psychology ल देता हैं बहुत सारे मसाले टा तो वहां पर चीज़ें दिजा आर пост कर लेती हूं अब बस मैं कर रही हूँ कि सिंक अच्छे से जो है वो साफ हो चुक है तो मैं जो हूँ सारे फूर्ट्स और वेजीज जो है ना उनको अच्छे से वाश कर रही हूँ इस पर मैंने काफी सारी डीटेल वीडियो बनाई थी कि मैं इनको किस तरह वाश करती हूँ किस तरह सोप करती हूँ तो उसका लिंक जह है डिस्क्रिप्शन में मैं आड़ कर दूंगी अभी बस मैं यह कर रहे हूं कि वौश करके इनको जह है वो सेपरिट कर रहे हूं और फिर जह है इनको डॉय करूँगी और डॉय करने के बाद स्टोर करूँगी इससे फाइदा होगा कि नेक्स टे जैसी मैं मेल प्रैप करना स्टार्ट करूंगी तो सब चीज़ें मेरे पस बोश होंगी कुछ जहें वो कटी भी होंगी और मुझे पता होगा कि बस मुझे चीलना है और जल्दी से यूज़ करना है उसके लावा जो फूर्ट वगरे हैं बच्चों के स्नैक के लिए अच्छे हैं तो दुलेवे जब रखे होते हैं तो फिर सब अराम से खा लेते हैं करना तो यह कि पर कोई खाता नहीं है तो मैं इसलिए कोशिश करती हूँ कि यह मेरी एक चोटी सी जो वो कार्ट है इसके अंदर में फूर्ट वगरे इड़ेस्ट कर लेती हूं सबजियां वगरे इसके लावा एक दिन पहले जहें सारा फ्रिज वगर मैं खाली कर लेती हू और जो भी चीजें फेकने वाली होती हूं को फेक देती हूं कुछ साफ सफाई करके रख लेती हूं उसके बाद जो फूर्ट वगरे हैं जिनको फ्रिज में रखना होता है वो रख लेती हूं तो फिर नेक्स्टे जैसी मैं पकाना स्टार्ट करूंगे सब चीजें सैट होंगी, कटी भी रखी भी होंगी, साफ सुतरी तो बस यह कि मुझे लिस्ट बनानी होती है, मैं मैं अपना एक हफभते पहले ही मिल प्लैन कर लेती हूं कि मुझे क्या-क्या चीज़े बनानी है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं किस तरह मील प्लानिंग करती हूँ तो फिर यह कि मुझे पता होता है कि मुझे क्या-क्या खरीदना था और क्या-क्या जा है वो खाली हो गया जा काफी सारी फूर्ट्स और वेजीज़े जो बाहर रखनी होती है वो मैं इस तरह से बॉल में निकाले के सामने रख देती हूँ ताकि जिसको भी काना होगा बस काटेगा और खालेगा लेकिन इसके इलावा जैसे बैरीज होती है फ्रूट्स वगयरा जो के फ्रिज में रखने होते हैं उनको मैं वाश करती हूँ नीचे कंटेनर में पेपर टावल बिचाती हूँ और इसके पाद उनको वाश करेके इस तरह रख देती हूँ सेपरेट कंटेनर में और पिर उसको फ्रिज में रख देती हूँ और तकरीबें एक हफते में ये खतम हो जाते हैं बच्चों को स्ट्रॉबरीज और बैडीज वगरे बड़ी पसंद है तो फॉरन ही जहें ये खतम हो जाती हैं इनकी स्मूदीज वगरे में बना लेती हूं बच्चों के लिए तो जब धुलीवी कटी भी रखी होंगी तो बस केबनेट है बहुत जादा स्पाइज है मेरे पास तो मैं इसको सैट करके रखती हूं इस तरह और गनाईज करके तो इस पर भी मैंने वीडियो पुई फुल बनाई थी किस तरह और गनाईज करते हूं तो अभी जो हो थोड़ा सा जो हो खराब हो गया था और चीज जहें सा करती हूं यह मेरे पास चोटी सी जहें वह ग्लास कंटेनर से इसके जहें वह रिद अलग से खरी थे और यह मेसन जार चलाते हैं तो मैं तो घर में यहाले यूज करते हूं तो बहुत असानी होती है यह वाश मुझ जाते है डिश वॉशर के एंदे और बस मैं बल्क में जह मेसाला एख लेती हूं। अच्छा यह मैं फिल खान खाता हैं। शीषी में दो कट्री करके लगाती हूं कि कौन सा निया मसाला है। यह से फिल कर लेती हूं यह किना मसाला कटम हो जाते हैं। यह बड़ा थोड़ा रीफिल करती हुं। और एक कंटीनर है बड़ा सा मैने बनाया है उसके अंदर जह है वो सारा रीफिल का स्टॉक होता है तो फिर उसमें जह है वो जो जो चीज खतम होती जाती है तो उसमें से निकालके और इन शीशियों में भढ़ लेती हूँ अच्छा जैसी खाना पकाना स्टार्ट करो और कुछ मिसिंग होना तो बड़ा ही घुस्सा आता है कि सब भी खतम होगई चीज यह नहीं थी वो नहीं थी तो इसलिए पहले ही दिन जो है ना मैं सब चीज़ें रिफिल कर लेती हूँ सब चीज़ें पाये कर लेती हूँ ग्रो जब मैं खाना बनाने बैठों ना तो फिर में पास सब चीज़ें सैट हुई भी रखी हूँ तो अब यह बस मैं सब चीज़ें फिल कर ली हैं और इसको जो है मैं वापस ट्रखने लगी हूँ तो उपर वाली जो रॉ है उसमें सारा गरम मसाले वगारा रखे में मैंने और आगे का भी तो उठाने में भी असानी होती है और फिर मैं इसको लेविल करके इस तरह रख लेती हूं मुझे तो घर में हर कोने को ज़ले को इस तरह और और अर्गनाइस करने का बहुत शौक है कि मतलब मुझे हर चीज सेट चाहिए होती है और हर चीज कंटेनर्स में तरीके से रखी होनी चाहिए तो मुझे बढ़ अच्छा लगता है काम करने भी भी बहुत मसा आता है I hope आच की वीडियो आपको चलेगी होगी मेरा कॉंटेन्ट पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा और अगर चैनल पे नए है तो सब्स्राइब जरूर कर लेजेगा अपना बहुत सारा ख्यार रखिए नई वीडियो में फिर मुलाकात होगी अला आफेस टे केर बाई